तालिबान के लड़ाकों से न केवल अफगानिस्तान के आम नागरिक असुरक्षित हैं, बलकि धार्मिक जगहों को भी लगातार नुकसान पहुँचाया जा रहा है। तालिबान के निशाने में शुरू से ही हिंदू और सिखों के अलावा उनके धार्मिक स्थल भी निशाने पर रहे हैं. ऐसे में हम आपको अफगानिस्तान में स्थित देवी मा के उस मंदिर के बारे में बताने जा रही हैं। अतंक के साये में भी अपने चमतकारों की वजह से स्थित है। यह मंदिर अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में आसा पहाडी पर स्थित है। मा के लोगों के बीच मान्यता है कि मा शक्ती आसा माई अपने भकतों की हर मनोकामना को पूरी करती हैं, इसलिए इनको आसा माई कहा जाता है। मा के इसी नाम पर पहाडी को आसा पहाडी रखा गया। हालांकि इस मंदिर में भक्तों की संख्या तो उतनी नहीं होती जितनी भारत के मंदिरों में होती है लेकिन आज भी इस मंदिर को लेकर हर भक्त के दिल में आस्था है माता आसा माई के मंदिर में मा शक्ती के अलावा कई अन्य देवी देवताओं की प्रतिमा भी स्थित है इस मंदिर के पास एक शिला भी स्थित है जो पंसीर का जोगी के नाम से प्रसिद्ध है इस शिला के बारे में एक कथा भी है कथा के अनुसार लगभग 152 साल पहले एक जोगी इस पहाड़ी पर माशक्ती की पूजापाथ वह तपस्या करता था लेकिन स्थानिय लोग उसकी पूजापाथ में विघ्ण डालते और उसको बहुत परिशान करते लेकिन तब भी वह माता की पूजापाथ करता रहता पुकारा जाता है, बताया जाता है कि यहां आज भी ऐसे कई चमतकार होते रहते हैं जिसकी वजह से यहां की फिजाओं में फैली दहशत की गंध की वजह से भी श्रधालूमा के मंदिर आते हैं और मत्था टेकते हैं साथ ही आतंकी भी इस मंदिर के चमतकारों से डरते हैं इसलिए मंदिर के आसपास भी नहीं आते तो ये था इतिहास इस चमतकारी मंदिर का अगर ये जानकारी अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें धन्यवाद